ये टावा में बेखॉफ होए दबंग दबंगों ने गर्वती महिला को जब कर पीटा है आपको बता दे बच्चों में हुई लड़ाई के जलते महिला को पीटा गया शुकाज करने पर पुलिस ने कोई कारवाई नहीं की बामले में पुलिस ने महिला और उसकी पती को थाने से भगा दिया निया के लिए SSP कारवाले के बाहर महिला लेटी हुई तस्वीरे भी आपको दिखाएंगे बच्चों में लड़ाई हुई और इसी के चलते महिला को पीटा गया शुकाज करने पर पुलिस ने इस मामले की कोई भी सुर्वाई नहीं की ऐसा आरूप महिला की तरफ से लगाए गया है बॉलिस ने महिला और उसके पती को थाने से भगा दिया उनकी बात तक सुनी नहीं गई इस पूरे मामले को लेकर यही आरूप महिला और उसकी पती की तरफ से लगाए गये है एचावा में दबंगों के दबंगाई साफ तोर पर देखी गई आप यह तस्वीरे देखी एक मासून बच्चों के साथ में यह महिला यहाँ पर लेटी हुई है उसके तीन बच्चे उसके इर्दगर्द दिखाई दे रहे हैं उनका पती भी यहाँ पर मौजूद है और दोनों को ही ठाने से भगा दिया गया है ऐसा इस परिवार की तरफ से कह आगया महिला की तरफ से भी और उस पुरुष की तरफ से भी कि पुलिस की तरफ से हमारी बाते सुनी नहीं गई है दबंगों की तरफ से जिस तरीकी की कुरूता हमारे साथ में की गई इंसाफ की गुहार लगाने हम यहाँ पर पहुचे उप वोई थे लेकिन हुए तो ये तस्वीरे आप साफ तोर पर देखे ये यूपी की पुलिस है जो लगतार ये दावे करती है कि जितने भी लोग उसके पास में अपनी दर्कार लेकर आते हैं पुलिस अपना काम सही तरीके से कर रही है लेकिन ये अमानी चेहरा ही कहा जा सकता है कि किस तरीके का बरता इस महिला और इसकी परिवार के साथ में किया गया मासूम तीन बच्चे हैं जिनके साथ में ये महिला यहां पर जमीन पर लेटी हुई है क्योंकि इनके साथ में दबंगो की तरफ से कुरूरता की गई है जब ये पुलिस की पास में पहुंचते हैं पूरा परिवार जब प पुलिस की कारशेली क्या है पुलिस को लेकर तमान बाड सरकार आदेश देती रही है फटकार लगाती रही है लेकिन पुलिस की कारशेली जसकी तस्पनी हुई है